फैस्दाबाद इद की खोश्चों को मनाने के लिए लोगों ने मठाई की दुकानों का रोख कर लिया क्यूंकि मिठाई इद पर मठाई और केक ना हो तो इद का मज़ा खिरकरा हो जाता है रिपोर्ट कर रहे हैं फैस्दाबाद से राना असिफ और से बहुत हो है दुबारा वाइट क्रीम पाइनेपल पिस्टा बदाओं चॉकलेट चिप और मज़िदा जैली से बने हैं ये केक मज़ेदार केक जो खास तोर पर तयार किए गए हैं ईद की खुशियों को दुबाला करने के लिए कहीं तो आल्मन्ड मैकरोनिस पैक किये जा रहे हैं तो कहीं कोकोनाट केक दुकान दारों का कहना है हाँ में ईद पे स्पेशल केक मनाते हैं जो लोगों को बहुत पसंदा है हमारी तरफ से साथ लोगों को ईद मुवारक मज़ेदार मठाईयां भी सजी हैं दुकानों में जाबजा खीर बर्फी रोल पिस्टा चमचम गुलाव जाम रसगुले ये सब बड़ी मगदार में तियार किये गए हैं ईद के मज़े को दबाला करने के लिए खोए खोपरे बदाम पिस्टे की गाड़नी से तियार की गए हैं रंग बरंगी मठाईयां ईद पर मसरूफ है इन मज़ेदार चीजों की खरीदारी को लेने के लिए खरीदार का कहना है बच्चों के साथ आएं ईद का समान लेने के लिए तो ईद का केक और ईद की फैनी वगरा लेने के लिए आए हैं तो जो है सब लोग ईद की खुशी उमदा के शरीक हो सके इस खुबसुरत तहवार की खास बात ये भी है कि हर कोई अपनी खुशी को अपने दोस्त हबाब के साथ मारता है मुक्तली मीटी चीजों के जरीए कैमरा मैन इजास के साथ राना असव रॉयल नियूस फैसला बादा मांगावंडी में सियासी और समाजी कार कुरान ने मीटी ईद के मौका पर अपने पेगामात में क्या कहां आपको सुनाते हैं मेरी तरफ से पाकिस्तान मुसलिम नूर और मेरे कायद मिया मुहमन वाशे और शवापशी तरह से मेरी और मेरी जमाद मुसलिम लिग नूर की तरफ से साले पाकिस्तानी भाईयों और उमत मुसलिमा को को ईव मुबारक हो पाक आर्मी की तरफ से और अग्जे मतासरीन केम्प में 363 गुर्बा में कप्रे जूते और इदी तक्सीम की गई और अग्जे मतासरीन केम्प तोक सराय हंगों में पाक आर्मी और फ्रेंटियर कोर के जानिब से और अग्जे सकॉर्बा मुसलिमा केम्प में रहाइश पजीर आर्मी की तरफ से और अग्जे मतासरीन केम्प में 363 गुर्बा में कप्रे जूते और इदी तक्सीम की गई यहां पर मजीद आपको बताएं औरकज़े मतासरीन कैम्प टॉक्स तराय हंगो में पाक आर्मी और फ्रेंटियर कोर की जानब से औरकज़े स्काउट्स ने मतासरीन कैम्प में रहाईश बजीर 363 मुस्तहकीन में कपड़े जूते और एदी तक्सीम की इस मौका पर औरकज़े मतासरीन के गरीब वाम ने खुशी का इजार करते हुए कहा पाक फोज का शुक्रिया अदा किया उन्होंने हर हाल में औरकज़े कबाईल का साथ दिया है औरकज़े एजनसी में फ्रेंटियर कोर और पॉलिटिकल एजन्ट के तावं से कबाईली जिला औरकज़े के तबाशुदा घरों की मद में औरकज़े कबाल में मुबाब मुआवजे के चेक तक्सीम किया गए तक्रीब में डियस्पी जिला औरकज़े खाले अकबाल वजीर औरकज़े स्काउर्स 332 विंग कमांडर करनल जर्नल उमर एडिशनल डेप्टी कमिशनर औरकज़े तारिख खान के इलावा औरकज़े तबाशुदा घरों के मालकान ने कसीर तादाद में शिर्कत की तक्रीब में खिताब करते हुए डेप्टी कमिशनर औरकज़े खालेख खालेद अकबाल वजीर विंग कमांडर करनल उमर ने कहा कि पाक आर्मी फरेंटियर और पॉलिटिकल एजन की खसूसी कोशिशों से हकूमत औरकज़े तबाशुदा घरों के लिए मुआफ़े के पै उसे गुजारिश है के वापिस जाकर अपने घरों को आबात करें इदल फितर का दिन है हर घर में खुशियां और मुसरते हैं मगर कसूर के सरकारी मुलाजिम शबीर भटी के घर सफे मातिम बचा हुआ है जिसको चांदरा सिर्फ 40 रुपे के एविस कतल कर दिया गया पुलीस ताहाल मुल्जमान को गिरफतार ना कर सकी चबके शबीर भटी के वालिदा बीवी और चोटे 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 बच्चे खम से निडाल है और चीफ चेस्टिस वा पाकिस्तान से अज़ खुद नोटिस लेने का मुतालिबा कर रहे हैं कसूर से इस वक्त तन्वीर शाहिद मकबूल शबीर भटी की फैमली के साथ मौजूद है मुजीद उन से जानते हैं जी तन्वीर शाहिदा गाह कीजिएगा जी बिल्कुल इस वक्त मैं शबीर भटी के घर में मजूद हूँ जिसे जो है वो दो रोज कबल तशद्द करके शदीद तशद्द करके जालमों ने जो है वो कर रहे हैं का मतालबा कर रहे हैं मैं सक शुरू से बढ़ो क्योंकर वो दिन ने है ना इदल फिदर का दिन है हर घर में खुश्यां और मस्वर्टी हैं मगर कसूर के सरकारी मुलासिम शबीर भटी के घर सफे मातम बिचा हुआ है जिसको चांद राथ सिर्फ 40 रुपए के एवस कतल कर दिया गया था पुलीस ताहाल मुल्सिमान को गिरफतार ना कर सकी जबके शबीर भटी की वालिदा बीवी और चोटे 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 वच्चे गम से निडाल है और चीफ चैसिस वापागिस्तान से अस्खुद लोटिस लेने का मुतालबा भी कर रहे हैं इड का दिन है हर घर में जो है वो खुशिया है मगर इस घर में जो है वो मातम है मेरी अंखों में भी वो आसु है क्योंके वो मेरा भी एक अच्छा दोस्ता मगर जालम जो है वो कैफरे करदार तक अभी तक नहीं पहुंचे हम उन से जानते हैं कि वो क्या कियाना चाहेंगे और उनका हकुमत से क्या मतालबा है जी बताइएगा जी मेरा ये मतालबा है कि शुबाश श्रीव साब और चीफ जैसा साथ उसका नोटिस ने जिनों ने मेरे बाई को तरशाद करके मारा है 20-25 लोगों को इनको फांसे देनी चाहिए और हमें नसाफ मिलना चाहिए और उन्हें बहुत जाला मेरे बाई के साथ तश्रीव किया है हमें इसका नसाफ चाहिए जी आप जो है वो क्या कहेंगी आप शबीर की बीवी हैं तो क्या मतालबा है आपका क्या कहेंगी मेरे बच्चों को मिजदिन साफ चाहिए मेरा कुमा से यही मतालबा है मेरे बच्चों को इनसाफ दिलाए जो जलुम उन्हें मेरे मियां पे किया है, उनको इनसाफ दिलाए, जालबों ने इतना तशदुद किया मेरे मियां पे, उन्हें इतने विदर्डी से कतल किया, पुलीस भी तक नाकाम, उनको गिरफ़तार करने में, पुलीस थाना साथ, पुलीस टाइम पे नहीं पहुंची, जी, आपने सुना कि पुलीस जो है, वो वन फाइप पर काल करने के बावजूद जो है, वो मौके पर नहीं पहुंची, और मैं आपको ये भी बताता है चलूँ कि शबीर ने अपना नजही बियान भी रिकार्ड कराया था इन मुल्दमान के खलाफ, कि उसे इतना का निशाना बनाया गया, कि जो है, वो उसकी डेथ हुई, मगर अब देखना ये है, कि पुलीस मुल्दमान को गिर्फतार करती है, कि नहीं करती है, इस घर में आज एद के दिन सफे मातम सिर्फ इसलिए है, कि चालीस रुपए के इवस जो है, वो दो अफराद को की वज़ा से जांबाग को गया, सोसाइटी फॉर हुमन राइट्स के जलाई सदर, डॉक्टर शेहजाद अली रिजा ने तहसील हस्पताल के मरीजों, वन वन टूटू के रजाकारों और थाना चौक के आजम के हवालात के कैदियों और ड्यूटी पर मौजूटी पर मौज अखलाफ़ाई करते हैं, ये लोग हमारे लिए बाहिस से फखर हैं, नियू स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही, मजीद ख़बरों और अप्डेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट रॉयलनियूस.TV और देखते रहिए रॉयलनियूस और क्या करना है? हेलाइन साबने जाने बुलेटन का बाकाइदा आगास करते हैं, वेल्कम बैक, हेलाइन साबने जाने बुलेटन का बाकाइदा आगास करते हैं, और सबसे पहले ख़बर शामिल करते हैं, चुटी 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 चुटी